ठेला लगाइए, पंचर बनाइए।
हाँ।
बड़े सवर्णों घर के बच्चे हैं तो बहुत तरह का शर्म आ रही है तो मंदिर के किनारे कटोरा लेके बैठ जाइए।
हाँ।
आसान।
और अगर सरकार विचार नहीं करती है तो हम अधिवक्ता अपने पास से पैसा लगा के इन बच्चों की आवाज़ उठाएँगे, हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर करेंगे, आर पार की लड़ाई लड़ी जाएगी।
हम्म। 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 उत्तर प्रदेश में यूपी पुलिस भर्ती आई है और लगभग साठ हज़ार की भर्ती आई है और पाँच साल बाद आई है। मतलब आप ये कह लीजिए कि सरकार ने युवाओं के ऊपर बहुत बड़ा एहसान कर दिया है कि कम से कम भर्ती लेके आए, लेकिन उसे एहसान करने के साथ साथ एक यह एहसान यह भी कर दिया कि जो सामान्य वर्ग के बेचारे लड़के हैं, बाईस साल के बाद वो तेईस साल में जैसे प्रवेश कर जा रहे हैं, बूढ़े हो जा रहे हैं, कोनो काम लायक नहीं है, वो पुलिस उलिस की भर्ती नहीं देख सकते हैं। हाँ, नया नियम जो है ना वो इसी तरह से है। और इसी को लेकर मेरे पास जब से यह नोटिफिकेशन आया है, तमाम लड़के तमाम लोग बार बार मैसेज कर रहे थे, कॉल कर रहे थे कि इस पर जनता की राय भी ली जाए। अब जनता की राय न लेकर मैं चला आया जो है सेलटेक्स ऑफिस, यहाँ पे तमाम वकील साहब लोग हैं, इनसे इनसे जानेंगे, क्योंकि कहा जाता है कि कानून के विषय में जो सबसे ज़्यादा बेहतर तरीके से समझता है, जानता है, वो वकील साहब लोग होते हैं। तो इस मामले में इन लोगों का क्या राय है, आ, इनसे जानेंगे। सर, क्या नाम हुआ आपका?
मैं अमित सिंह एडवोकेट, सेल्टेक्स तारामंडल में बैठता हूँ।
नोटिफिकेशन आपने भी देखा होगा, तो आपने अपना नाम बताया अमित सिंह, यानी कि आप जनरल कैटेगरी से आते हैं।
जी हाँ। जी। जी जी बिल्कुल।
तो ये जो अभी नोटिफिकेशन जारी हुआ है कि 22 साल के बाद जो है जनरल वाले नहीं भर सकते हैं, क्या कहेंगे इसके? अब पाँच साल बाद भर्ती आया है।
बिल्कुल अन्याय है, सामान्य वर्ग के बच्चों के लिए बिल्कुल अन्याय है।
हम्म।
मैं जानना चाहता हूँ, पहली बात तो भर्ती निकलती नहीं, आप भी जानते होंगे कि 2018 में भर्ती आई, उसके बाद फिर 2023 में तमाम बच्चे उस समय अंडर एज हो, 2018 में अंडर एज थे, आज भर्ती जब आई है तो ओवर एज हो गए।
हम्म।
कोविड के दौरान बेकार गया बच्चों का, काफ़ी निराशाजनक सुनने में जब आया ये नोटिफिकेशन की भर्ती आई, बड़ी काफ़ी खुशी हुई हम लोगों में, लेकिन उम्र सीमा को देखकर काफ़ी निराशा महसूस हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से जानना चाहता हूँ, क्या इस देश में सामान्य वर्ग के जो लड़के हैं वो इस देश के नागरिक नहीं हैं?
हम्म। हम्म।
उन्होंने सामान्य परिवार में जन्म लिया, सवर्ण हुए, उसमें उनका क्या अपराध है?
हम्म। हम्म।
किस चीज़ की सज़ा मिल रही है उनको?
हम्म।
इस पे विचार करना चाहिए।
हम्म।
और अगर सरकार विचार नहीं करती है तो हम अधिवक्ता अपने पास से पैसा लगा के इन बच्चों की आवाज़ उठाएंगे, हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर करेंगे, आर पार की लड़ाई लड़ी जाएगी, जो भी संभव मदद होगा इन बच्चों के लिए किया जाएगा।
हम्म। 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 गलत है, मतलब कि आपको लगता है कि ये सरकार का एक बहुत बड़ा गलत फैसला है, क्योंकि पाँच साल बाद आते आते भर्ती आई है।
बिल्कुल, एक तरफ आप 28 दे रहे हैं, हमको उस पर कोई विरोध नहीं है।
हम्म। अरे अट्ठाईस नहीं तीस कर दीजिए।
एक तरफ आप तीस कीजिए, हमको उस पर कोई विरोध नहीं है, हम उस आरक्षण पर विरोध नहीं, लेकिन उम्र समय सीमा बढ़ाई जाए।
हम्म।
हम कहते हैं कि 22 साल में वो बूढ़ा हो गया और अट्ठाईस साल में वो जवान, ये कैसा दोहरा। आप विश्व गुरु की बात करते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी,
हम्म।
देश एकता की बात करते हैं, मेरा देश गर्त में जा रहा है, आप स्वयं बांट रहे हैं, लड़कों में सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों में असंतोष की भावना पैदा होती जा रही है।
हम्म। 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 हम्म।
इसको हर हाल में बदलना चाहिए। आप भी बताएं, आप पत्रकार हैं, देख भी रहे हैं लोग, मैं जानना चाहता हूं कि देश स्वतंत्रता में क्या सवर्णों ने योगदान नहीं दिया?
हम्म।
अपनी सारी रियासतें उन्होंने दिया, देश के लिए कुर्बान भी हुए।
हम्म। हम्म।
उनकी संख्या आज कहते हैं लोग कि जिसकी जितनी संख्या भारी।
हम्म।
मैं पूछना चाहता हूँ, इतनी कुर्बानी के बाद देश की आज़ादी की लड़ाई से ले सारी तरह की लड़ाइयों देश के जो भी विरोधी रहे हैं सवर्णों ने लड़ा है, उनकी संख्या तो ऑटोमेटिक कम होगी।
हम्म।
जो देश के लिए अब कुर्बान हो गया, कट मर गए, तो उनकी संख्या तो कम होगी।
पहले ही कट मर गए, हम्म।
बात आप समानता की कीजिए, मैं आरक्षण का विरोध नहीं करता हूँ।
हम्म।
आप ई डब्ल्यू डी एस क्यों दिया आपने?
हम्म। हम्म।
कोई मतलब है उसका?
हम्म।
उसमें भी वही चीज़ें हैं।
हम्म।
आप कुछ भी नहीं दे रहे हैं, इस पर सरकार विचार करे और कम से कम पाँच साल उम्र सीमा जो है बढ़ाए सरकार, ताकि अन्य लड़कों को भी जो है मौका मिले इसमें भाग लेने के लिए अन्य लड़कों को मौका दिया जाना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
नहीं तो हम अधिवक्ता वर्ग से हैं ही, एक कह लीजिए भावे के रूप में हम सब रोड पे उतरने के लिए बाध्य होंगे और इनको जो है आर पार की लड़ाई हम लोग लड़ेंगे। इनको हमारी बातें माननी पड़ेगी। हम अपने लड़कों की उपेक्षा आने वाली पीढ़ी जो है माफ़ नहीं कर पाएंगे। मैं सवर्ण समाज से भी अनुरोध करता हूँ कि आप जा आप आवाज़ उठाएं अपने लिए, आप तो नहीं कर पाए, अपने बच्चों के लिए आवाज़ उठाइए।
हम्म। हम्म। कि लोग इस पे आवाज़ उठाएं,
जितने माननीय विधायक सांसद बने हुए सवर्ण समाज के लोग वहाँ आवाज़ उठाएं, नहीं तो यही सवर्ण समाज आपको कल भगाने का काम करेगा और फिर दिक्कतें हो जाएंगी।
फिर शिकायत मत कीजिएगा कि हमारे समाज के वोटर लोग ध्यान नहीं देते हैं। क्या नाम हुआ सर आपका?
जमशेद आलम सिद्दीकी एडवोकेट।
अच्छा, तो सर ये बताइए कि अभी आपने सर की सारी बातें सुनी, तो कई तरह के मतलब कि जब राजनीति की बात होती है तो कोई पीडीए पीडीए लेके चलने लगता है, कोई कुछ लेके चलने लगता है, कोई कुछ लेके चलने लगता है। अब आ गई बच्चों के भविष्य की बात, और बच्चे सबके बच्चे होते हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के बच्चे हों, भविष्य सबका, रोजगार जो बेरोजगार युवा है उसका दर्द अगर आप जानने की कोशिश करेंगे तो वो ये अपना दर्द ये बन के नहीं बताएगा कि वो सामान्य कैटेगरी से है कि ओबीसी से है कि शेड्यूल कास्ट से है। जब नौकरियां नहीं रहेगा तो हर कैटेगरी के लिए दिक्कत है, और आते आते पाँच साल बाद नौकरी आया यूपी पुलिस में, क्या कहेंगे इस पे?
कहना ये कि यही सबका साथ सबका विकास है, इसी को कहते हैं।
हम्म। हम्म।
सवर्ण समाज कहाँ जाएगा?
हम्म।
पाँच साल बाद जब जब रिक्तियाँ आई हैं तो वो तो बहुत से बच्चे तो उम्र के वो सीमा पार कर चुके हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
अब क्या करेंगे उनका? ज़िंदगी तो बर्बाद हो जाएगी उनकी।
हम्म।
तो उनके लिए है कि और टाइम कम से कम हाँ होना चाहिए कम से कम तीस साल।
रिलैक्सेशन होना चाहिए एज रिलैक्सेशन। हम्म हम्म।
कम से कम तीस साल करें। भाई वो हमारे देश के नागरिक हैं, हमारे युवा हैं।
हम्म। और उसमें जिसकी प्रतिभा होगी वो अपना करेगा।
अभी हाँ जो अपना जो प्रतिभा होगी, अपना वो एग्ज़ाम होगा, शारीरिक होता है, लिखित होता है, रिटर्न सब होता है, वो करेंगे, लेकिन उनको सम, मिलना चाहिए, चांस मिलना चाहिए ताकि वो अप, देश की सेवा में आगे आए और अपनी अपनी भी लाइफ बनाए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। नाम हुआ आपका?
सुनील पांडे। सुनील पांडे। इनसे पूछिए ये नेता।
आ, ये ठीक है जो आप मतलब कि मैं नेत, यहाँ पे नेताओं का वो करने नहीं आया हूँ आप सभी लोग नागरिक हैं और मैं बस राय जानना चाहता हूँ कि ये जो भर्ती आई है यूपी पुलिस की उसमें जो एज रिलैक्सेशन को लेकर मांग उठ रही है और सवर्णों मतलब कि अभी सवर्ण हैं तो जो सवर्ण के बच्चे हैं वो बाईस साल के बाद तेईस साल में बूढ़ा मतलब बूढ़े हो जाते हैं क्या?
नहीं नहीं ऐसा तो नहीं है कि बूढ़े हो जाते हैं।
हम्म।
सरकार को ये चाहिए जैसे जैसे हर साल भर्ती होती है हर साल वही बता रहे हैं हर साल भर्ती लोग रिटायर होते हैं तो जिस जिस साल रिटायर हो रहे हैं और जो लड़के उस साल तैयारी कर रहे थे उनको उतनी भर्ती के अनुकूल किया जाए।
नहीं पाँच साल बाद आया है। हम्म हम्म।
जैसे जो मान लीजिए 2020 में तैयारी कर रहा था जो 100 सीट 2020 में खाली हुई तो उन लड़कों के लिए उसके उसको भर्ती रखा जाए।
हम्म। हम्म।
उस हिसाब से इनको एडजस्ट किया जाए और इनको भी मौका दिया जाए ताकि ये भी देश के लिए कुछ कर सके।
हम्म।
रोज़गार इससे मिलेगा, बेरोज़गारी कम होगी।
हम्म हम्म।
अब ये अचानक एक ही बार निकाल के पाँच साल, दस साल बाद आप लाएँगे तो जो लड़के तैयारी कर रहे हैं ओवर एज हो गया, वो तो रोज़गार पाँच साल, दस साल में तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। और आपके पास लिमिटेड सीटें हैं।
हम्म।
अब वो बच्चे कहाँ जाएँगे, ये सरकार की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि वो सर।
क्या नाम हुआ सर आपका?
धर्मेंद्र कुमार द्विवेदी।
क्या कहेंगे? क्वेश्चन तो आपने सुन लिया।
नहीं, आप क्वेश्चन बताइए, आपका क्वेश्चन क्या है?
क्वेश्चन मेरा सिर्फ़ यही है सॉरी बाईस साल जो सवर्ण के बच्चे हैं मतलब कि जो सवर्ण अभ्यर्थी हैं उनकी जो एज लिमिट है वो बाईस साल रखी गई है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के लिए। अब यह मांग उठ रही है कि पाँच साल तक पीछे भर्ती आई नहीं तो कम से कम अब जब भर्ती आई है तो एज रिलैक्सेशन दिया जाए ताकि वो बच्चे जो पाँच साल से तैयारी कर रहे थे चार बजे उठ के बेचारे जो है रोड पे आ जाते हैं तीन बजे चार बजे दौड़ते हैं तैयारी कर रहे हैं और जब मौके की बात आई तो उनसे मौका एज की वजह से छिन जा रहा है। क्या कहेंगे इस पे?
नहीं, इसके लिए हमारे जो भाई साहब बैठे हैं, यानी सुनील पांडे जी, उन्होंने बड़ा अच्छा तर्क दिया और उचित तर्क दिया कि पाँच साल तक तक कोई भर्ती सरकार ने रिलीज़ नहीं की।
हम्म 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 हम्म
अब क्यों नहीं की? क्या पाँच साल तक कोई पोस्ट खाली नहीं हुई?
हम्म
और पाँच साल तक लड़के वेट करते थे, तैयारी करते थे।
हम्म
जबकि पहले अमूमन हर साल भर्तियाँ निकलती थीं।
हम्म।
तो पहला बात तो सरकार से ये है कि भर्तियाँ क्यों नहीं निकाली?
हम्म हम्म
सौ ही निकालते, पचास ही निकालते, दो सौ ही निकालते, लेकिन हर साल निकालते।
हम्म हम्म
हर साल रिटायरमेंट हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म
हर एक प्रत्येक साल में कुछ रिटायरमेंट हो रहा है तो उसी के सापेक्ष भर्तियाँ निकालते।
हम्म
अब पाँच साल आप भर्ती निकालेंगे तो जो बच्चे उस समय एज में थे, अब तो ओवरेज हो गए हैं तो फिर उनका चांस तो मिस हो गया।
हम्म हम्म
लिहाजा उनको आप चांस दें, पच्चीस, बाईस नहीं, अगर आप पच्चीस कर सकते हैं तो भी कोई बड़ी बात नहीं है। पच्चीस साल आज जब हर चीज़ उम्र बढ़ रही है, वोटिंग राइट इक्कीस साल हो गया अठारह के बाद, तो कम से कम आप भर्ती में बाईस से पच्चीस कर दीजिए।
हम्म
हो सकता है इसका कुछ आप जो है कंपनसेशन हो जाए।
हम्म हम्म।
तो हमारी सरकार से यही मानता है, इसको करिए और सवर्ण समाज सब लोग इससे आप इससे लाभान्वित होंगे और सरकार को ये करना चाहिए।
जो पीड़ित मतलब अपने आप को समझ रहे हैं वो पीड़ित महसूस नहीं करेंगे। थोड़ा सा मैं उधर जाना चाहूँगा। आप बैठे रहिए बैठे रहिए। भैया क्या नाम हुआ आपका? ये हो रही हैं मतलब कि दो करोड़ की नौकरी का वादा और तमाम बातें तो उसको लेके क्या कहेंगे?
उसको लेकर हमें क्या कहना है, युवा देख रहे हैं, युवाओं को लग रहा है कि नौकरी मिल रही है तो वो लोग प्रसन्न हैं युवा, क्योंकि वो प्रसन्न नहीं होते तो इतनी मेच्योरिटी में सरकार आती नहीं।
हम्म हम्म
युवा तो प्रसन्न है ही, क्योंकि क्या होता है वो
हम्म। तो बस युवा तो वोटिंग नहीं कर रहे हैं वोटिंग तो आपके एज के लोग भी कर रहे हैं तो आप बस खाली युवाओं पे ठेल रहे हैं।
युवाओं, अभी मोदी जी का आपको याद होगा चौदह में जब आए थे कहते थे कि युवा हमारे साथ हैं, इसी वजह से मैं चुनाव में मैं प्रधानमंत्री बना, युवाओं ने हमारा साथ दिया।
हाँ। हम्म
तो युवाओं के लिए उन्होंने बहुत कुछ किया ना, कम से कम अभी देखिए रोज़गार कैसे नहीं है, ज़रूरी थोड़ा सिपाही भर्ती हो जाएगी तभी रोज़गार है।
हम्म हम्म।
यह सरकार युवाओं के लिए बहुत ज़्यादा काम कर रही है।
कैसे?
जैसे मंदिर बन रहे हैं तो मंदिर के पास रोज़गार क्यों नहीं है, ठेला लगाइए,
हाँ। हम्म।
भीख।
गोरखपुर में ठेला वालों की हालत देखेंगे नहीं?
गोरखपुर छोड़िए, मंदिर राम मंदिर बन रहा है भाई, आप लोग फिर राम मंदिर बन रहा है, युवा जाएंगे वहाँ पे नौकरी पाएंगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
नौकरी का मतलब सरकारी नौकरी नहीं होता है, उन्होंने कहा ना स्वरोजगार, स्व स्वरोजगार ठेला लगाइए, पंचर बनाइए।
हाँ। हाँ ठेला लगाइए। हाँ।
बड़े सवर्णों घर के बच्चे हैं तो बहुत तरह का शर्म आ रही है तो मंदिर के किनारे कटोरा लेकर बैठ जाइए, आसान प्रक्रिया है जिससे कोई कुछ कहेगा भी नहीं।
हाँ। हाँ हाँ।
हाँ, और ये सब चीज़ें हैं बहुत सी चीज़ें, किसके लिए बोला जाए, क्यों बोला जाए।
हम्म हम्म।
हम लोग तो मान लीजिए आहत हैं तो हम लोग कहेंगे तो लगेगा कि कहता ये ये विरोधी हैं, चाहे जबकि हम लोग ना किसी पार्टी से हैं ना कहीं से हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
हम लोगों को दिख रहा है कि पर्दे के पीछे एक सरकार
माने आपको लगता है कि 22 साल का एज जो रखा गया है उसके बाद जो बच रहे हैं उनको राम मंदिर के सामने कटोरा लेके बैठ जाना चाहिए।
बाईस नहीं, जितने युवा हैं जिनको यह लग रहा है ये सरकार मेरे लिए काम कर रही है, और जो पढ़े लिखे युवा हैं और जो अनपढ़ हैं उनकी बात तो छोड़ दें, उनके लिए तो कटोरा तैयार है, वो भी लोग वहीं जाके बैठ जाएं, क्योंकि उनको तो यह समझ में नहीं आ रहा है कि सरकार उनको पंगु बना रही है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
अरे पने बने रहो पगला काम करेगा अगला, पागल रहोगे तभी तो झंडा ढोगे। या सरकार चाहे नेता यही करवाती है।
हम्म।
हाँ ऐसे ये सब चीज़ें हैं, बहुत सी चीज़ें हैं। अब हम इन लोगों के बारे में क्या बोलें, इनके गार्जियन भी होंगे, ये भी लोग कल तक सत्ता के लिए राम मंदिर, हिंदू मुस्लिम और इस पर करता वोटिंग करेंगे, जबकि वास्तविकता यह पहले हमारे लिए महंगाई है, बेरोजगारी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि आपका लड़का अगर कहीं किसी काबिल नहीं बनेगा तो आपको पचास हज़ार रुपये की दवा की ज़रूरत हो गया तो आप कहेंगे हमारा लड़का तो कुछ करता नहीं बा, तो आप बच्चे को दोष देंगे।
हम्म। हम्म।
तो आप स्वयं ऐसे सरकार को चुन के भेज रहे हैं कि हाँ आपका लड़का खुद पंगु बना रहे। तो इसलिए इस सरकार, हाँ यह चीज़ें हैं, बहुत सी चीज़ें हैं। हम जैसे लोग अगर कहें तो हम लोग नहीं नहीं हम जैसे अगर ये चीज़ कहेंगे तो इस बात को लोगों को लगेगा कि कहता अरे ये तो लग रहा है कुंठित हैं और ये हम लोग भी सवर्ण घर से हैं, हम अंडा नहीं बेच सकते हैं, हम मुर्गी नहीं काट सकते हैं, हम ठेला नहीं लगा सकते हैं। इस बात को आप सोचिए जो लोग ये वोटिंग कर रहे हैं सवर्ण लोग, और 35 परसेंट बनाम सवर्णों की लड़ाई चल रही है। अब सवर्ण को लग रहा है यह सरकार हमारी है, वो गलतफहमी में है। ये 35 परसेंट लोगों को फ्री का राशन हमारे नहीं, हमको हमारा कुछ नहीं, हम तो अपने स्वयं, मैं तो स्वयं भोज अपना करता हूँ, कहाँ तक, क्योंकि वकील का कोई नहीं है।
बहुत ज़्यादा दर्द है आपके अंदर। हम्म।
वकील भगवान के ना पूंजी लगाया है ना कोई चीज़ किया, अपना स्वयं का धंधा करता है, आता है बैठा है, किसी को राय लेना है फ्री आते हैं।
हम्म। हम्म।
और यह सरकार तो सबको ले रही है, शोषण कर रही है, तब भी लोग उसी के साथ खड़े हैं।
हम्म।
दीमक बन के खा रही सरकार।
हाँ, दिमाग।
बने रहो, सर ने एक बहुत बढ़िया बात कही, बने रहो पगला काम करेगा अगला।